हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं ranju kitchen में आप लोग का स्वागत करती हूँ। कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अच्छे ही होंगे। तो स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। बारिश के समय चल रहा है और बच बचा के रहिए। कीड़े मकोड़े बहुत इधर उधर पड़ रहे हैं। देखिए आज बनाने चल रहे हैं मोमोज। तो सोयाबीन है, इसको कूट के सिलवट से या मिक्सर से कूट लीजिए और इसको थोड़ा सा पानी में भिगा दीजिए। पानी में इसको भिगा के दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए। तो इस तरह के और आगे का प्रोसेस देखिए यहाँ। तब तक के लिए एक चम्मच धनिया है खड़ा, इसको डालते हैं। दो तीन चम्मच तेल है सरसों का, उसको डाले हैं। एक चम्मच जीरा है, इसको डाल देते हैं। पाँच छः कटी हुई हरी मिर्च है, इसको डालना है, डालते हैं। दस बीस दाना लहसुन है, दो गा, दो गांठ है लहसुन का, छील के काट के उसको डाल दिए हैं। अब इसको अच्छे से भून लेना है। इसमें थोड़ा सा अध पका ही हुआ तब तक मुझे दो प्याज कटी हुई है, इसको डाल देते हैं। इसको भी थोड़ा अच्छे से भून लेना है इस तरह। और देखिए मेरा प्याज का है जो है लहसुन मिर्च सब पक गया लगभग। अब इसमें सोयाबीन जो कूट के भिगाए हूँ उसको डालते हैं। पानी अच्छे से इसको निचोड़ लेना है, दोनों हाथों से दबा के, हथेलियों से इस तरह उसको दबा के पानी निकाल लेना है। और उसके बाद इसको डालिए, थोड़ा सा पानी न रहे, सूखा सूखा पूरा हो जाए। और अच्छे से इसको भून लीजिए दो तीन मिनट के लिए। देखिए यहाँ थोड़ा सा मेरा भुना गया। अब इसमें मसाला डालते हैं। दो चम्मच जीरा है, एक छोटे चम्मच छोटे चम्मच से दो चम्मच हल्दी है, स्वाद अनुसार इसमें नमक डालते हैं और गरम मसाला डालते हैं। फिर कश्मीरी मिर्च डालते हैं दो चम्मच। सब इसको मिक्स करेंगे और थोड़ी देर और इसको पकाएंगे ताकि अच्छे से मसाला भी भुना जाए और सोयाबीन का बेटर जो है मसाला वो भी अच्छे से पक जाए इसमें। अब इसको अच्छे से चला के ढक देना और वीडियो मेरा पूरा देखिएगा। बहुत टेस्टी मोमो बनने वाला है और देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा। तो इस तरह के आप लोग भी बनाइए, खाइए और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ देखिए दो कप मैदा है, इसको छान लेते हैं। और छान के तो रखे थे बट थोड़ा सा फिर मैंने छान ली कि थोड़ा सा हो सके कि बारिश के मौसम में कहीं कीड़े मकोड़े ना हो, इसमें घून ऊन पड़ जाते हैं, इसलिए इसको साफ़ कर ले रही हूँ। इसको छान लीजिए अच्छे से और एक चम्मच छोटे चम्मच से नमक डाल लीजिए और एक बड़े चम्मच से इसमें सोया ऑयल डाल लीजिए, तेल। और इस तरह इसको पानी से गूँध लीजिए। आधा कप पानी इसमें मेरा लगेगा, डो तैयार है।
अब इसको बनाते हैं, उधर मसाला भी मेरा तैयार है, उसको भी निकाल लिए हैं एक बर्तन में। छोटी छोटी लोई लेकर इसको पूड़ी के तरह बेलना है पतला पतला। अब इस तरह देखिए पहले लोई बना लेना है और अब इसको इस तरह बेलना है। तो जो लोग बनाए खाए हैं वो लोग कमेंट करें कि कैसे आप लोग बनाते हैं। और जो लोग नहीं बनाए खाए हैं एक बार इस तरह बनाइए इस तरीके से और वीडियो को मेरे लाइक करिए, पूरा वीडियो वॉच करिएगा प्लीज़ और सपोर्ट करिए कि ताकि आगे मैं और recipe आप लोगों को बनाते रहूँ और आप तक पहुँचाते रहूँ। तो इस तरह के देखिए इसको मोमो को बनाना है इस तरह प्लेट बना बना के। अब इस तरह उसका मुंह बंद कर देना है। देखिए मोमो मेरा तैयार है। हाथ से बनाते हैं, कोई ना सांचा है ना कोई इसमें मशीन है, हाथ से इस तरह बना रहे हैं, बनाते हैं हम लोग। तो देखिए अगर पसंद आए वीडियो तो मेरा लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरे घर बच्चों को बहुत पसंद आता है मोमो इस तरह। मोमो chutney दोनों डाले हैं तो पूरा वीडियो देखेंगे आप तो पूरा अच्छे से समझ में आएगा कि कैसे मोमो chutney दोनों बनता है। इसको भी बना लेते हैं इस तरह, ऐसे प्लेट के तरह, ऐसे इसको इस तरह प्लेट बना बना के कटोरी के तरह इसको कर देते हैं। तो देखिए इस तरह मोमो तैयार करते हैं। दूसरा भी तैयार हो गया। देखिए एक दूसरा डिज़ाइन आपको बताते हैं। देखिए इस तरह के इसको भी प्लेट आधा हाफ प्लेट बना लेते हैं। उसके बाद उसका आगे का हाफ जैसे उसको प्लेट बनाते हैं उसी तरह इसको भी आधा में प्लेट बनाते हैं, आधा उसका मुंह बंद कर इसी तरह देखिए प्लेट बनाते हैं। अब ये देखिए जो हाफ बचा है उसको इस तरह दबा देते हैं।
इसमें देखिए, वो बर्तन मैंने रख दिया मोमो वाला, अब इसमें एक लीटर पानी डाले हैं। आए जो प्लेट है, इसमें मेरे पास मोमो वाला बर्तन नहीं है, इडली वाला है साँचा। अब इसे मुझे रखना है तो इसमें देखिए क्या है कि तेल ग्रीस कर दिए। आप चाहें तो जाली वाली थाली जिसमें चौवा फरा बनाते हैं लोग, उसमें भी रख सकते हैं। बट मैंने इसी में रख दिया कि इसमें दो बार में हो जाएगा अच्छे से। अब इसको इसी तरह रख देते हैं और ऊपर से इसको ढक देते हैं। चार पाँच मिनट इसको उबालेंगे। अब देखिए इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया। इसमें ना कोई सीका से देखना है, ना कोई चाकू से देखना है, बस इसका कलर देख लीजिए कि कैसा हो गया। पूरा शाइनिंग इस पर आने लगा और इस तरह के देखिए पका पका सा लग रहा है। बस हाथ से लगाने से लग गया कि हाँ मेरा मोमो अच्छे से हो गया। अब इसको निकाल लेते हैं। देखिए मोमो तैयार हुआ। अब यहाँ चटनी के प्रोसेस होता है। आधा लीटर पानी है और इसमें दो टमाटर है, पाँच लाल मिर्च है और दो लहसुन खड़ा गांठ छिल के दो लहसुन इसमें डाले हैं। अब इसको खूब बढ़िया से उबालना है, इतना बढ़िया उबालना है ताकि इसका ऊपर का छिलका फट जाए। अब ये अच्छे से हो गया, उबल गया। अब इसका छिलका निकाल लेना है इस तरह और इसको निकाल के अलग रख देना है, छिलके को अलग कर देना है। लहसुन, लाल मिर्च भी निकाल लेना है और इसको मिक्सर के जार में ग्राइंड कर देना है और उबला हुआ पानी उसी में से आधा कप पानी भी वही डालना है। देखिए इसको इसमें डाल लेते हैं और वही उबला हुआ पानी इसका आधा कप उसको भी डाल लेते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालते हैं। इसको ग्राइंड करेंगे। देखिए चटनी मेरी एकदम परफेक्ट तैयार हो गई, एकदम लाजवाब चटनी। तो momos chutney आप भी खाइए, इंजॉय कीजिए। तो बाय दोस्तों, अगले वीडियो के लिए फिर अगली बार मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।